Good morning dear students. आज के इस वीडियो में बेसिकली हम लोग जो डिस्कस करने जा रहे हैं वो डिस्कस करने जा रहे हैं Kreb cycle के बारे में। डियर स्टूडेंट्स, ध्यान देना, बहुत सारे स्टूडेंट का कहना है कि मैं बहुत ही ज़्यादा फास्ट पढ़ाता हूँ, लेकिन टेंशन ना ले, मैं अभी धीरे-धीरे पढ़ाऊँगा, सर्दी भी है इस वजह से। खैर कोई बात नहीं। और कह सकते हैं आज today is the twenty first July two thousand twenty और right now I am complete my twenty five years first of all. So start करते हैं आज के दिन अपन Kreb cycle को, जिसे अपन टी सी ए साइकिल भी कहते हैं, जिसका मतलब होता है tri carboxylic acid cycle. Dear students, so देखते हैं कि ये डिस्कवर कौन किया। डिस्कवर करने के पीछे सबसे पहले जो साइंटिस्ट इन्वॉल्व थे वो थे हैंस क्रैब। ये डिस्कवरी 1937 में हुआ। प्लस इसे दूसरा नाम से कहा जाना शुरू हो गया, जिसका नाम क्या कहते हैं, साइट्रिक एसिड साइकिल या फिर ट्राई कार्बोक्सिलिक एसिड साइकिल कहते हैं, जिसे टी सी ए कहते हैं। डियर स्टूडेंट्स, ये तो दो जगह पे होता है। पहला, अगर यूकारियोट्स और प्रोकार्योटिक सेल्स में देखा जाए, मतलब कि दो टाइप के सेल्स प्रेजेंट होते हैं नेचर में। पहला जो एडवांस होते हैं that is eukaryotes, दूसरा जो लीस्ट होते हैं that is the prokaryotes. जो एडवांस होते हैं वो mitochondrial matrix of eukaryotic cells में होता है, जबकि साइटोप्लाज्म में प्रोकार्योटिक सेल्स पे होता है। डियर स्टूडेंट्स, now students, अब बात ये आती है कि आखिर Kreb cycle कैसे वर्क करता है। तो Kreb cycle एक्चुअल में स्टेप वाइज ऑक्सीडेशन और साइक्लिक डिहाइड्रोजिनेशन है ऑफ एक्टिवेटेड एसीटेट, मतलब एसिटाइल कोएंजाइम जो कि डेराइव्ड किससे हो रहा है, तो पायरुवेट से डेराइव्ड हो रहा है। डियर स्टूडेंट्स, एक और बात समझना कि इसमें ऑक्सैलो एसिटिक एसिड कंसीडर करता है फर्स्ट मेंबर ऑफ साइकिल, और जबकि मार्कर एंजाइम साइट्रिक एसिड का जो होता है they are commonly known as what, succinate dehydrogenase होता है। अब ये कैसे होता है इस चीज को अपन अच्छे तरीके से डिस्कस करेंगे। नाउ डियर स्टूडेंट्स, अब अपन स्टार्ट करते हैं Kreb cycle के पूरा एंटायर मैकेनिज्म। मैंने Kreb cycle के एंटायर मैकेनिज्म को पहले ही लिख लिया। पहले ही लिख लेने के बाद बेसिकली आपको ज़्यादा परेशानी ना हो इस वजह से मैंने क्या कर लिया है, ड्रॉ कर लिया है और अच्छे तरीके से रखा हूं मैं। क्यों? क्योंकि मैं लिखते वक्त बनाता तो शायद काफ़ी ज़्यादा परेशानी हो सकता था, सो दिक्कत भी हो सकती थी आपको। सो मैंने क्या किया, ऑलरेडी ये कर लिया और ड्रॉ कर लिया। डियर स्टूडेंट, सबसे पहले ये साइकिल जो होता है वो स्टार्ट होता है that is pyruvic acid से। पायरुविक एसिड जो बेसिकली तीन कार्बन कंपाउंड है, ये आगे चल करके रिलीज करता है सी ओ टू।
इसमें इन्वॉल्व होता है एनएडी, फॉर्म करता है NADH2 plus इस जगह पर कोएंजाइम ए भी इन्वॉल्व होता है। डियर स्टूडेंट्स, यहां पे जो एंजाइम रिक्वायर होता है उस एंजाइम का नाम होता है pyruvic dehydrogenase complex. Pyruvic dehydrogenase complex अब है क्या? तो अब यहां पर देखो magnesium divalent ion T P P plus L A, L A का मतलब लैक्टिक एसिड मत समझना, that is lipoic acid कहते हैं इसे। कौन सा एसिड कहते हैं? लिख ही दे रहा हूं यार, तुम लोग क्यों परेशान हो गए, है ना। लाइपोइक एसिड, लाइपोइक एसिड के साथ साथ एक और चीज लगता है जिसे अपन क्या कहते हैं, ट्रांस एसिटाइलेज कहते हैं। और ये सारे कॉम्प्लेक्स मिल करके पायरुविक डीहाइड्रोजिनेज कॉम्प्लेक्स का फॉर्मेशन करते हैं डियर स्टूडेंट्स। अब बात करते हैं एसिटाइल कोएंजाइम से लेकर के साइट्रेट, जिसे ट्राइकार्बोक्सिलिक एसिड भी कहते हैं, जो कि सिक्स कार्बन का होता है। अब जैसे देखो एक CO2 release हो गया तो पायरुविक एसिड से क्या बना, एसिटाइल कोएंजाइम ए बना। ये एसिटाइल कोएंजाइम ए कितने नंबर ऑफ कार्बन का है, दो नंबर ऑफ कार्बन का है, जिसमें कि सबसे पहला जो एंजाइम रिक्वायर होता है वो कंडेंसिंग एंजाइम रिक्वायर होता है, जैसे कि नाम क्या है, साइट्रोजिनेज, जिसे साइट्रेट सिंथेटेज भी कहते हैं। इस जगह पर साइट्रेट फॉर्म करने के लिए पहले तो वाटर ऐड होता है, प्लस इसी जगह पर क्या होता है, वाटर ऐड होता है, प्लस कोएंजाइम क्या होता है, रिलीज होता है। ध्यान रखना, कोएंजाइम क्या होता है, रिलीज होता है। सेम चीज देखो साइक्लिक इवेंट, कोएंजाइम यहां से तो रिलीज हो गया और यहां से क्या हो गया, ऐड हो गया, मतलब यहां से निकलता रहेगा, यहां से ऐड होता रहेगा। ये साइक्लिक इवेंट है और इसी जगह पर इस इवेंट को अपन क्या कहते हैं, फर्स्ट इवेंट कहते हैं। कौन सा है, एसिटाइल कोएंजाइम से कोएंजाइम रिलीज हुआ, ये फर्स्ट स्टेप है जिसमें साइट्रेट का फॉर्मेशन होता है, जिसमें एसिटाइल कोएंजाइम ऑक्सैलो एसिटिक एसिड के साथ कंबाइन करता है। क्यों? क्योंकि ये जो होता है एसिटाइल कोएंजाइम, उसके अनस्टेबल बॉन्ड टूट जाते हैं और अल्टीमेटली वो क्या करते हैं, सिक्स कार्बन कंपाउंड को फॉर्म करते हैं। डियर स्टूडेंट्स, अब क्या है, जब साइट्रेट का फॉर्मेशन हुआ तो यहां पर सिस, आइसो और ऑक्सैलो कंपाउंड बनता है, जिसमें कि साइट्रेट से सिस एकोनिटेट, जो साइट्रेट और इन दोनों के बीच में जो एंजाइम लगता है जिसका नाम क्या होता है, एकोनाइटेज कहते हैं, जिसमें वाटर रिलीज होता है plus iron divalent ion use होता है। क्या चीज यूज होता है, एज अ मेटा, ये मेटेलो कंपाउंड जो कि एज अ कैटलिस्ट के तौर पर वर्क करता है डियर स्टूडेंट्स। अब क्या है कि ये नेट रिजल्ट है कन्वर्सन्स का, आइसोसाइट्रेट ये सब का। सो अल्टीमेटली सिन एस, सिन एकोनिटेट जब सिक्स कार्बन मॉलिक्यूल्स का रहता है, फर्दर आगे बढ़ता है। इसमें भी अगेन एसिनोटेज एंजाइम लगता है जिसपे कि वाटर प्लस आयरन रिक्वायर हुआ। अब डियर स्टूडेंट्स आगे बढ़ा जैसे ही तो क्या बनाया, आइसोसाइट्रेट बनाया जो कि सिक्स कार्बन कंपाउंड का था। सिक्स कार्बन कंपाउंड में इसमें जो एंजाइम लगा, जिस एंजाइम का नाम था आइसोसाइट्रेट डिहाइड्रोजिनेज, जो कि यहां पे एक और डाइवैलेंट आयन रिक्वायर होता है जिसे मैग्नीशियम डाइवैलेंट आयन कहते हैं। इसमें NAD utilise हुआ और NADH2 का फॉर्मेशन किया, मतलब कि अब कहीं ना कहीं रिडक्शन होगा, लेकिन यहां पर कार्बन मॉलिक्यूल्स में रिडक्शन नहीं हुआ। ये फॉर्म किया oxalosuccinate, that is six carbon compound का। ऑक्सैलोसक्सिनेट ये एक्चुअल में जब रिडक्स ये रिड्यूस होता है अल्फा कीटो ग्लूटारेट में, तो ये एक्चुअल में स्टेप थ्री माना जाता है। क्या माना जाता है? स्टेप थ्री माना जाता है, जिसमें कि एक कार्बन मॉलिक्यूल रिलीज हो जाता है। क्लियर है? एंजाइम जो लगता है जिसे अपन क्या कहते हैं, डी कार्बोक्सिलेज कहते हैं, M N divalent ion plus CO two क्या होता है, रिलीज होता है। अल्फा कीटोग्लूटारेट जो कि पांच कार्बन कंपाउंड होता है, इसमें प्रोटीन ऐड होता है। बेटा प्रोटीन ऐड हुआ, then क्या हुआ कि इस जगह पे एंजाइम का कॉम्प्लेक्स लग गया, और इस जगह पे जो कॉम्प्लेक्स लग गया उसका नाम था that is alpha ketoglutarate dehydrogenase complex. और इस कॉम्प्लेक्स में भी क्या क्या है, T triple T double P, magnesium divalent ion, lipoic acid और ट्रांसक्स, ट्रांसक्सिनाइलेज। एंजाइम लिख दे रहा हूं, ट्रांसक्सिनाइलेज। अब ये जब ये ट्रांसक्सिनाइलेज है तो ये बेसिकली क्या किया, ये कॉम्प्लेक्स बनाए किसका, अल्फा कीटोग्लूटारेट डिहाइड्रोजिनेज कॉम्प्लेक्स का। डियर स्टूडेंट्स, अब अल्फा कीटोग्लूटारेट से सक्सिनिक कोएंजाइम ए यानी पांच कार्बन से चार कार्बन मॉलिक्यूल्स बना, ये स्टेप फोर होता है, क्योंकि इसमें भी बेटा क्या होता है, एक कार्बन मॉलिक्यूल्स रिलीज हो जाता है। अब यहां पर देखो कि अगेन यहां पर कोएंजाइम ए क्या हुआ, ऐड हुआ। क्या ऐड हुआ, कोएंजाइम ए ऐड हुआ। फर्दर डियर स्टूडेंट्स, अब ये सक्सिनाइल कोएंजाइम ए जो कि चार कार्बन का था वो फॉर्म किया। अब ये water plus GDP plus inorganic phosphate लगा, एंजाइम सक्सिनाइल सिंथेटेज और कोएंजाइम ए रिलीज हो गया। जरा देखो ये कोएंजाइम ए बस घूमता रहता है, दिख रहा है? सक्सिनाइल कोएंजाइम ए के सक्सिनेट बनने तक कोएंजाइम रिलीज हुआ, अगेन फिर अल्फा कीटोग्लूटारेट में कोएंजाइम ए ऐड किया, यानी ये साइक्लिक है, एक इवेंट से निकलेगा दूसरे इवेंट में खुद ऐड हो जाएगा। अब इस जगह पर सक्सिनाइल कोएंजाइम और सक्सिनेट के बीच में बेटा जो एंजाइम लगा उसका नाम क्या था? सक्सिनाइल सिंथेटेज, जिसमें थियोकाइनेज भी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। क्लियर है? जीडीपी प्लस इनऑर्गेनिक फॉस्फेट, ये एक्चुअल में क्या है? एडीपी है, मत, आ, मतलब कह सकते हैं एडिनोसाइन डाइफॉस्फेट, जो कि एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट में कन्वर्ट होता है। यहां पर अपन जीडीपी ही कंसिडर करेंगे। ये जो स्टेप है ये स्टेप नंबर फाइव है। कौन सा स्टेप है? स्टेप नंबर फाइव स्टेप है डियर स्टूडेंट, समझिएगा। अब क्या है ये स्टेप नंबर फाइव जिसे सक्सिनेट बना। सक्सिनेट फोर कार्बन कंपाउंड का था, आगे चल करके क्या बना? फ्यूमेरेट बना। ये जो स्टेप था ये स्टेप नंबर सिक्स था, जिसमें एफ ए डी यूटिलाइज होता है और F A D H two का फॉर्मेशन करता है। अब डियर स्टूडेंट ये फ्यूमेरेट आगे चल करके क्या होता है? आगे चल करके ये ऑटोमेटिक मैलेट का फॉर्मेशन करता है। मैलेट बेसिकली क्या है? फोर कार्बन कंपाउंड है। क्लियर है? मैलेट में फ्यूमरेज एंजाइम वाटर ऐड होता है, ये स्टेप नंबर सेवन है। ठीक है, मैलेट के बाद फिर से ऑक्सैलोएसिटेट का फॉर्मेशन करता है, जो कि मैलेट डिहाइड्रोजिनेज रिक्वायर होता है, और इसमें भी एन ए डी प्लस किसमें फॉर्म करता है? N A D H two में फॉर्म करता है। ये स्टेप नंबर एट है डियर स्टूडेंट। और अल्टीमेटली ये साइक्लिक इवेंट क्या हो जाता है? कंप्लीट हो जाता है। इसके सारे इवेंट जो होते हैं ये क्या होता है? रिवर्सिबल होते हैं, लेकिन सिर्फ दो तीन स्टेप्स ऐसे होते हैं जो इरिवर्सिबल होते हैं। जैसे सक्सिनाइल कोएंजाइम इरिवर्सिबल है, ऑक्सैलोएसिटिक एसिड से लेकर के ये इरिवर्सिबल है, बाकी सब क्या होता है? रिवर्सिबल होता है। और एसिटाइल कोएंजाइम ए से लेकर के साइट्रेट तक क्या होता है? ये इरिवर्सिबल होता है। नाउ डियर स्टूडेंट्स, अब अपन डिस्कस करेंगे समरी, यानी रिएक्शन का समरी क्या कहता है। इसमें जरा देखो, glucose plus four ADP plus four H three P O four ten N A D plus twice F A D फॉर्म करता है। डियर स्टूडेंट्स, अब क्या है, ये six CO two molecules, four ATP molecules, ten NADH, ten H plus molecules और twice F A D H two molecules form करता है। सिग्निफिकेंस अगर कोई आपसे पूछता है Kreb cycle का, तो सबसे पहले आपको सिग्निफिकेंस देना यह है कि ये कॉमन पाथवे होता है ऑक्सीडेशन का, किसका, कार्बोहाइड्रेट, फैट्स और अमीनो एसिड का। इन तीनों का ऑक्सीडेशन का जो कॉमन पाथवे है वो Kreb cycle है। उसके बाद ये major controlled release of energy होता है, प्लस Kreb cycle प्रोड्यूस और रिड्यूस करता है coenzyme into four separate step. क्या करता है? Produce and reduce coenzyme A in four steps. चार स्टेप्स में देख लेना। Another step for the formation of reduced coenzyme A during the formation of acetyl coenzyme from the pyruvate, पहला। नेक्स्ट चीज, अगर इसका मेन सिग्निफिकेंस देखोगे तो कोएंजाइम ए जो रिड्यूस होता है, कोएंजाइम ए रिड्यूस होता है और फॉर्म जो होता है वो कहां पर होता है पता है? नियर द मैट्रिक्स, और वो भी कौन से रीजन पे? Matrix side of inner mitochondrial membrane. क्या चीज? इनर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन पे होता है। अब ये इनर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन पे किया तो वो क्या किया, ये एक्चुअल में which carries, which carries the respiratory chain, है ना, किसके वजह से? फॉर ट्रांसपोर्ट ऑफ किसका, तो इलेक्ट्रॉन एंड प्रोटॉन का। क्लियर है डियर स्टूडेंट्स? और फर्दर ये हेल्प करता है ऑक्सीडेटिव फॉर्मेशन ऑफ एटीपी, यानी हेल्प इन एटीपी फॉर्मेशन, वो भी क्या चीज, ऑक्सीडेटिव इवेंट पे, बोल हाँ या ना। नेक्स्ट, Kreb cycle जो होता है कनेक्ट होता है सिंथेसिस ऑफ एटीपी मॉलिक्यूल से। डियर स्टूडेंट्स, ये एंटायर इवेंट जो था ये किसका था? Kreb cycle का था। और अब हम लोग कह सकते हैं कि हम लोगों ने Kreb cycle अच्छे तरीके से कर लिया, तो अब ईटीएस बचा। ईटीएस के बाद हम लोग रेस्पिरेटरी बैलेंस वगैरह देखेंगे, एरोबिक एनएरोबिक फर्मेंटेशन देखेंगे और फिर आरक्यू देखेंगे, that is respiratory क्यूटेंट, और चैप्टर हो जाएगा क्या, खत्म। यानी अब ज्यादा दिन बचा हुआ नहीं है चैप्टर खत्म होने का और क्लास ट्वेल्थ स्टार्ट होने का। सो डियर स्टूडेंट्स, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो लेक्चर्स में और उसमें फर्दर डिस्कस करते हैं।